हे वाईटीबीएन्स की हलचल, welcome back to the channel. दोस्तों, अगर आप स्नोफॉल के दिनों में इंडिया में घूमना चाहते हैं तो सबसे फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन में से दो डेस्टिनेशन हैं हिमाचल के अंदर, shimla और manali. लेकिन मेरे व्यूवर्स कुछ सवाल करने लगे कि कौन सा बेटर रहेगा, shimla अच्छा है, manali अच्छा है स्नोफॉल के लिए। तो मैंने सोचा क्यों ना उनके लिए एक वीडियो क्रिएट कर दी जाए। और साथ ही में वो बहुत सारे व्यूवर्स जो इस सवाल का आंसर ढूंढ रहे थे कई दिनों से, उनको मिल नहीं पा रहा था। YTBHARAT चैनल पर आज मैं किस जगह पर बेहतर स्नोफॉल मिलेगी और कौन सी जगह है बेहतर manali और shimla में से स्नोफॉल के दिनों में फॉर टूरिस्ट के लिए, चाहे वो honeymoon package लेकर के जा रहे हों या फैमिली पैकेज लेकर के जा रहे हों, बारीक से लेकर के बड़ी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दे दूंगा। पूरा वीडियो जरूर देखना। और हाँ दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देख लो, रेड बटन आ रहा है सब्सक्राइब का, क्लिक करो। क्लिक करके बेल आइकन को जरूर दबाना और ऑल को सेलेक्ट कर लेना ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। YTBHARAT के पुराने 280 से ज्यादा ट्रैवल रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए YTBHARAT चैनल पर जाकर के सर्च कर लो। वीडियो अगर अच्छे लगते हो तो लाइक करो, नहीं अच्छे लगते हो तो comment करके डिसलाइक कर देना। और कोई फैमिली या फ्रेंड manali या shimla जाना चाह रहा है तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो में सारी इंफॉर्मेशन मैं कलेक्ट करके लाया हूं। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव पैकेज। चलते हैं लेकर के आपको अपने लैपटॉप के स्क्रीन।
तो सबसे पहले सबसे बड़ा सवाल ले लेते हैं जो ज़्यादातर हमारे ट्रैवलर्स पूछते हैं कि shimla या manali पैकेज लेकर के जाया जाए या खुद अपने आप अरेंज करके जाया जाए। तो दोस्तों, अगर आप फैमिली हैं या आप एक हनीमून कपल हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप खुद बुक करके मत जाइए, आप किसी ट्रैवल एजेंट से संपर्क करिए, वहां से बुक करवा करके जाइए, क्योंकि ट्रैवल एजेंट से बुक कराएंगे तो सारी हेडेक उनकी होती है और जो उनके अरेंजमेंट भी होते हैं वो लाजवाब होते हैं, टाइम से हर चीज़ पूरी कर दी जाती है। जबकि आप खुद अगर बुक कराएंगे तो सारी टेंशन आपकी होगी, आप इंजॉय कम करेंगे और सारी booking में आपका ध्यान रहेगा हमेशा के लिए। चाहे आप manali जाएं या आप shimla जाएं, दोनों जगह मैं आपको रिकमेंड कर देता हूं कि आप अगर फ्रेंड्स हैं तो आप जाइए बिना पैकेज बुक करे, फैमिली हैं या हनीमून कपल हैं तो पैकेज बुक करा के जाइए। सवाल अगर उठता है कि कहां से बुक कराएं तो मैं वीडियो के टाइटल में ट्रैवल एजेंट का नंबर दे रहा हूं, वहां से जाके बुक करा सकते हैं। दोस्तों हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और आपके सामने है manali का बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। आप यहाँ की वैली देखिए कितनी मनमोहक है। और अभी हम मॉल रोड के अंदर जस्ट एंटर कर रहे हैं, दिल्ली से होते हुए आ रहे हैं। और नेक्स्ट स्क्रीन में आप देखेंगे Shimla के द रिज से स्नोफॉल का बहुत ही सुंदर नज़ारा। दोस्तों ये जो टाइम है वो फैब की आप स्नोफॉल देख रहे हैं और इससे पहले जो आप स्नोफॉल देख रहे थे वो जैन की स्नोफॉल थी। दोनों ही अगर मैं कंपेयर करूं डेस्टिनेशन में तो स्नोफॉल दोनों ही जगह बहुत ही सुंदर पड़ती है, लेकिन अगर आप एक्चुअल में एंजॉय करना चाहते हैं स्नोफॉल का तो Manali से बेहतरीन जगह हो नहीं सकती। बहुत ही हैवी स्नोफॉल पड़ती है Manali के अंदर, जिसका कोई भी जो है वो तोड़ नहीं है। पूरी इंडिया में बहुत ही सुंदर डेस्टिनेशन है। और अगर आप हनीमून के बारे में बात करें तो सबसे ज्यादा अच्छा हनीमून डेस्टिनेशन Manali ही है, कंपेयर अगर आप करें shimla से उसके कंपैरिजन में। तो ये मैंने आपको बेसिक कंपैरिजन बताया shimla और Manali के स्नोफॉल के अंदर। मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा स्नोफॉल लवर हैं तो Manali ही जाएं और एंजॉय करें स्नोफॉल का। अब ले लेते हैं दूसरा सवाल।
दोस्तों आपके सामने है shimla के कुफरी लोकेशन का बहुत ही सुंदर नजारा। यहाँ पर बड़ी-बड़ी टेलीस्कोपिक दूरबीन लगी हुई हैं, जिसके थ्रू आप shimla के चारों तरफ के 10 पॉइंट का बहुत ही सुंदर नजारा ले सकते हैं। ये टेलीस्कोपिक दूरबीन बहुत दूर के प्लेसेस जो हैं, टूरिस्ट प्लेसेस, उनको आपको बहुत ही पास से दूरबीन के अंदर दिखा रही है और कॉस्ट है मात्र 50 रुपए। इसके साथ साथ अगर मैं स्पोर्ट्स एक्टिविटीज की बात करूं shimla के कुफरी में, तो जैसे Manali के सोलांग वैली में स्पोर्ट्स एक्टिविटी बहुत ज्यादा होती हैं, प्राइस भी वहां पर अप डाउन होते हैं, आप बार्गेन कर सकते हैं। और नॉन सीजन के अंदर तो आपको बहुत ही कम प्राइस में स्पोर्ट्स एक्टिविटी करवा दी जाती हैं। लेकिन अभी जहां पर हम कुफरी के अंदर हैं, यहाँ पर स्पोर्ट्स एक्टिविटी लिमिटेड है, दूर है कुफरी के इस पर्टिकुलर डेस्टिनेशन से। वहां पर जाकर के जब आप स्पोर्ट्स एक्टिविटी करेंगे तो लिमिटेड भी मिलेंगी, प्राइसेस भी ज्यादा मिलेंगे और वहां पे बार्गेनिंग भी नहीं की जाती है। तो मैं अगर इसमें 10 में से 10 नंबर देना चाहूं तो मैं सोलांग वैली को दूंगा Manali की। और कुछ स्पोर्ट्स एक्टिविटी अगर आप गर्मियों के दिनों में जा रहे हैं रोहतांग पास, तो आपको वहां भी मिल जाती हैं। आप पैराग्लाइडिंग भी कर सकते हैं, सर्दी हो चाहे गर्मी हो। आप रिवर राफ्टिंग केवल गर्मियों में कर सकते हैं। तो Manali में बहुत ही अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं as compare to the Shimla. चलिए आपको Manali का भी बहुत खूबसूरत नजारा दिखा देते हैं सोलांग वैली का।
दोस्तों अब कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं कि shimla की ज़्यादा अच्छी कनेक्टिविटी है या manali की ज़्यादा अच्छी कनेक्टिविटी है। तो दोस्तों shimla दिल्ली से नज़दीक पड़ता है और manali दिल्ली से लगभग साढ़े पाँच सौ किलोमीटर से ज़्यादा का पड़ता है। shimla लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास है। तो दूरी की बात करें तो shimla ज़्यादा अच्छा रीचेबल है और कनेक्टिविटी की भी बात करें तो shimla के अंदर आप ट्रेन से डायरेक्ट पहुंच सकते हैं, जबकि manali अगर आप जाएंगे तो ट्रेन की कोई कनेक्टिविटी नहीं है, एयरपोर्ट भुंतर के अंदर है। लेकिन अगर आप बस से जाएंगे तो दिल्ली से बहुत सारी बसें चलती हैं। manali के लिए केवल बस ही एक अच्छा ऑप्शन है जो manali आपको आराम से पहुंचा सकता है। shimla के लिए ट्रेन भी जाती है, पास में ही एयरपोर्ट है और साथ में बसेस भी वॉल्वो दिल्ली से या अदर सिटीज से आराम से मिल जाएगी। तो कनेक्टिविटी की बात करें तो shimla मेरी फर्स्ट चॉइस है। नेक्स्ट कंपैरिजन की ओर चलते हैं, प्लेसेस टू विजिट अराउंड कहाँ पर ज़्यादा अच्छे रहे manali या shimla के अंदर। तो दोस्तों manali के सबसे पहले बात कर लेते हैं। manali का पैकेज होता है थ्री नाइट फोर डेज का, जो सबसे अच्छा पैकेज होता है, जिसमें आप फर्स्ट डे जब पहुंचते हैं manali तो वहां पे लोकल साइटिंग होती है। लोकल साइट सीइंग में बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, Hadimba temple, Manu temple, Van Vihar, आपका मॉल रोड होता है, वशिष्ठ टेम्पल होता है, मोनेस्ट्री होता है, बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं लोकल के अंदर, और भी पॉइंट होते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट डे की बात करें तो गर्मियां हैं तो आप रोहतांग पास जाएंगे, सर्दियां हैं तो आप सोलांग वैली जाएंगे। थर्ड डे आप जाएंगे मणिकरण गुरुद्वारा और उसके रास्ते में कसोल का आउटर आप टूर कर सकते हैं। इसके अलावा बीच बीच में राफ्टिंग भी आप करना चाहें, पैराग्लाइडिंग करना चाहें तो राफ्टिंग पैराग्लाइडिंग भी आपको करवा दी जाती है। कोई शॉपिंग वाली जगह पर जाना चाहें तो वो भी आप करवाते हैं। तो मतलब फुल एंटरटेनमेंट की सारी चीजें manali में अवेलेबल होती हैं। जबकि अगर हम shimla की बात करें तो shimla में टूरिस्ट प्लेसेस तो नंबर ऑफ तो हैं, लेकिन क्योंकि टू नाइट थ्री डेज का ही पूरा पैकेज बनता है, इससे ज़्यादा आपको shimla में टाइम स्पेंड नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत कुछ घूमने के लिए नहीं है। कुफरी को अगर आप छोड़ दें, नालदेहरा को आप छोड़ दें तो बहुत कुछ घूमने के लिए नहीं है। ज़्यादातर चीज़ें मॉल रोड के आसपास ही हैं। जैसे मॉल रोड पर अगर आप देखें तो लक्कड़ बाजार है, द लिफ्ट है, द रिज है, आपका क्राइस्ट चर्च है, जाखू टेम्पल है, स्कैंडल पॉइंट है, ये सब मॉल रोड के आसपास ही हैं या मॉल रोड के ऊपर ही हैं। तो ज़्यादातर प्लेसेस लोकल में ही हैं, two night three days enough होता है। तो ये कंपेयर आप खुद कर लीजिए कि कहाँ पर जाना बेहतर होगा। और जो इसके साथ एक एडिशनल सवाल है कि क्या हमें shimla manali दोनों एक साथ कवर करना चाहिए या shimla अलग कवर करना चाहिए, मना, manali अलग कवर करना चाहिए। दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, बहुत सिंपल सा जवाब है इसका। अगर आप दिल्ली एनसीआर या उसके आसपास रहते हैं तो आपको shimla manali हमेशा अलग-अलग जाना चाहिए। और अगर आप दिल्ली एनसीआर से बाहर रहते हैं, जैसे मुंबई से आ रहे हैं, मध्य प्रदेश से आ रहे हैं या औरंगाबाद से आ रहे हैं, हैदराबाद से आ रहे हैं, मतलब दिल्ली एनसीआर के आउटर पार्ट से कहीं से भी आ रहे हैं दूर से, तो आपको shimla manali करके एक साथ जो है वो कवर कर लेना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि shimla के बाद जो manali का डेस्टिनेशन है वो केवल 236 किलोमीटर है। तो इस तरह से एक बार में ही दोनों चीजें आपकी कवर हो जाएंगी, कॉस्ट भी कम पड़ेगी, टाइम भी कम लगेगा और दोनों चीजों का एंजॉय भी कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स ये था manali shimla का कंपैरिजन वीडियो, खास करके स्नोफॉल के दिन जो आ रहे हैं उसके लिए मैंने बनाया था, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे ट्रैवलर्स हैं वो कंफ्यूज रहते हैं। तो मैंने कहा एक छोटा सा वीडियो बना दिया जाए आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूं सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अगर, अगर आपका कोई भी सवाल अभी रह गया है तो आप वीडियो पर comment करके पूछ सकते हैं। अगर पैकेज की booking कराना चाहते हैं shimla या manali की, तो ट्रैवल एजेंट का नंबर मैंने वीडियो के टाइटल में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप बुक करवा सकते हैं। इसी तरह के पूरे इंडिया के और अब्रॉड के सभी ट्रैवल डेस्टिनेशन के वीडियो देखने के लिए YTBharat channel पर जाकर के अभी जाकर के सर्च करिए। वीडियो अगर अच्छे लगते हो तो बिना लाइक किए मत जाना, ना अच्छा लगे तो कम, comment करके डिसलाइक कर देना। मिलते हैं इसी तरह के अगले बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, बने रहिए YTBharat channel पर।
सब्सक्राइब कीजिए YTBharat channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।